Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to logicpathshala. आज के इस video में हम कवर करेंगे 12 और 13 जून के important current affairs के क्वेश्चंस। साथ ही साथ में फ्रेंड्स, आपका जो तीन दिन का बीच में current affairs नहीं आ पाया है उन सभी के जो क्वेश्चंस हैं ना, वो भी मैं आपको एक दो वीडियोस में ही कवर करवा दूंगी। जैसे आज की वीडियोस में भी हम काफ़ी सारे क्वेश्चंस कवर करेंगे जिसमें आपके पुराने current affairs भी होंगे जो आपके छूट गए हैं और आपके आज के current affairs भी उसमें इंक्लूड होंगे, जिससे कि आपका कोई भी क्वेश्चन यहाँ पे ना रह पाए। तो बिल्कुल आप निश्चिंत रहें, सारे आपको current affairs अब रेगुलर प्रोवाइड करे जाएंगे। तो चलिए फिर आज के इस इम्पॉर्टेंट सेशन को शुरू करते हैं हम इम्पॉर्टेंट डे के साथ। उससे पहले मैं आपको छोटी सी एक चीज़ कहना चाहूँगी। तो फ्रेंड्स, आप लोग कभी भी मेहनत करने से ना कतराएं। ये ना सोचें कि अगर कोई काम बहुत बड़ा है या कोई आपने सोचा है कि वो एकदम से हो जाए, जब आप उसके लिए मेहनत करेंगे ना तो देखना वो काम आपका जल्द ही होगा और आप उसमें जल्दी सक्सेस हासिल भी कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आज जो हमारा इम्पॉर्टेंट डे है वो है world day against child labour, जो कि सेलिब्रेट किया जाता है 12 जून को। तो 12 जून को ये दिवस मनाया जाता है। इसका देखिए मेन पर्पस क्या होता है, to focus attention on the global extent of child labour and the action and efforts needed to eliminate it. यानी इसके ऊपर एक तरीके से फोकस करना चाइल्ड लेबर के ऊपर और इसको एलिमिनेट करने के लिए क्या करना, एफर्ट्स करना और एक्शन लेना इसका मेन उद्देश्य है। पहली बार इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ये दिन 2002 में सेलिब्रेट या इसे लॉन्च किया गया था इस दिन को। और इस बार की जो इसकी थीम रखी गई है वो है universal social protection to end child labour. तो मैं आपसे बार बार वही बोलती हूँ कि जितना इम्पॉर्टेंट आपके डे की डेट होती है उतना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट उसकी थीम भी होती है। तो इसके ऊपर भी आप लोग ज़रूर ध्यान दें। शुरू करते हैं क्वेश्चन फर्स्ट से। Which country has passed the world first right to repair bill for digital electronics? तो डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए दुनिया का पहला राइट टू रिपेयर बिल ये जो है वो किस देश ने इसको पारित किया है, इसको पास किया है? तो राइट आंसर हो जाएगा यूएसए, यानी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने इस बिल को पास किया है। ये जो बिल है ना, ये बिल इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरर को, जो कंज्यूमर्स हो गए या जो उनके इंडिपेंडेंट रिपेयर शॉप्स है ना, वहाँ पे जो टूल्स हो गई, उसकी इंफॉर्मेशन हो गई या जो भी सॉफ्टवेयर है ना, उसकी अवेलेबिलिटी कराना, यानी एक तरीके से एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना। तो इस बिल में जो है वो ये सारी चीज़ें रिक्वायर हैं। The bill officially known as digital fair repair does not include motor vehicles. तो इसमें मोटर व्हीकल्स इंक्लूड नहीं है और बाकी जो इलेक्ट्रॉनिक्स चीज़ें हैं तो वो सारी चीज़ें जो हैं इस बिल में इंक्लूड हैं।
यूएसए की बात करते हैं तो ये नॉर्थ अमेरिका जो कॉन्टिनेंट है वहाँ पे लोकेटेड कंट्री है। इसकी कैपिटल है वॉशिंगटन डीसी, प्रेसिडेंट है यहाँ पे प्रेजेंट टाइम में जो बाइडेन और करेंसी है यहाँ की यूएस डॉलर। अगला क्वेश्चन है which country has released world's most detailed map of moon. तो कौन सा देश है जिसने चंद्रमा का दुनिया का सबसे विस्तृत नक्शा जो है वो जारी किया है? तो ये कंट्री कौन सी है? तो राइट आंसर हो जाएगा friends China is the right answer. ये जो मैप है ना देखिए, ये बहुत ही फाइन डिटेल्स है इसमें, फाइन डिटेल्स कह लीजिए आप, या फिर आप ऐसा बोल सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा इसमें विवरण दर्ज किया गया है। इससे पहले 2020 में जो यूएस के द्वारा जारी किया गया था मैप, उसके कंपैरिजन में इसमें ल्यूनर सरफेस के बारे में और भी बहुत फाइन डिटेल्स जो है इसमें दी गई हैं। द न्यू मैप इसको पब्लिश किया गया by Science Bulletin on thirtieth May 2022 to the United State Geological Survey for the first time map the entire lunar surface in 2020। तो एंटायर ल्यूनर सरफेस का जो मैप है पहली बार 2020 में जो है इसे लॉन्च किया गया था, इसको बनाया गया था। बात करते हैं फ्रेंड्स चाइना की, तो कैपिटल है यहाँ की बीजिंग, करेंसी है रेनमिनबी, प्रेसिडेंट का नाम है शी जिनपिंग। ठीक है, चाइना जो है इसे ऑफिशियली कहते हैं पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना। ये ईस्ट एशिया में लोकेटेड एक कंट्री है और वर्ल्ड की मोस्ट पॉपुलस कंट्री है। यानी अगर हम पॉपुलेशन की कैटेगरी में बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा जो पॉपुलेशन है वो कहाँ पे है? चाइना में। और उसके नंबर पे सेकंड नंबर पे आता है कौन सा देश? इंडिया। चाइना से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन देख लीजिए। चाइना ने अभी कुछ टाइम पहले ही एक सैटेलाइट है जोंगिंग सिक्सटी, इसे स्पेस में भेजा। चाइना का जो पहला मार्स रोवर उसका नाम है जुरोंग। चाइना ने रोबोट प्रोटोटाइप नियो ज़ीरो वन को लॉन्च किया स्पेस डेब्रिस को क्लियर करने के लिए। वर्ल्ड की पहली कंट्री जिसने सिंथेटिक कैनाबिनॉइड्स को बैन किया वो कौन सी है? चाइना। चाइना ने ही ocean observation satellite Haiyang two D को लॉन्च किया। तो जितने भी देखिए लॉन्च हैं वो आपको ज़रूर ध्यान रखने के कौन से देश के द्वारा किए गए हैं, और ये भी याद रखिएगा उसमें कौन सा रॉकेट या कौन सा व्हीकल उसके लिए यूज़ किया गया है। नेक्स्ट है which country has announced that it has agree to abolish the mandatory death penalty. तो अभी रिसेंटली देखिए डेथ पेनल्टी को समाप्त करने की जो घोषणा है वो कौन से देश ने करी है? सही आंसर हो जाएगा Malaysia is the right answer. तो जो डेथ पेनल्टी है उसको रिप्लेस किया जाएगा किस चीज़ से? Alternative punishments at the discretion of the court. यानी जब मौत की सज़ा होती है, देखिए उसमें जो डेथ पेनल्टी होती है ना, उसको ऑल्टरनेटिव पनिशमेंट से रिप्लेस किया जाएगा। मलेशिया में करंटली 11 ऑफेंसेस हैं जो कि डेथ पेनल्टी को क्या आपके लिए जो भी मैंडेटरी डेथ पेनल्टी है उसको ट्रिगर करते हैं। मई 2022 में जाम्बिया देश ने भी अनाउंस किया its plan to abolish the death penalty. तो यहाँ पे मलेशिया कोई पहली ऐसी कंट्री नहीं जिसने ऐसा काम किया है, तो आप यहाँ पे इस चीज़ के बारे में भी देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, Russia and dash unveiled the first ever road bridge between the two countries. तो ये दो कंट्रीज़ के बीच में पहला जो है रोड ब्रिज है। अब एक कंट्री का नाम तो लिखा है रशिया और दूसरी कंट्री का नाम जो है वो क्या है, चाइना। ठीक है, तो रशिया एंड चाइना, तो दोनों देशों के बीच में एक लंबा सा ब्रिज है जो कि अमूर रिवर पे है और ये रशियन सिटी जो है उसको नॉर्दर्न चाइना की ही ही सिटी से जो है जोड़ता है। तो आपको यहाँ पे एक चीज़ क्या ध्यान रखनी है, रिवर का नाम क्या है, अमूर रिवर, ये आपको ध्यान रखना है। और ये टू ट्रैफिक लेन है, लेन्स का है और इसको बनने में अराउंड 19 बिलियन रूबल या आपके लिए 328 मिलियन डॉलर का खर्च आया, जो कि हमें याद नहीं रखना। आपको दोनों ही कंट्री ध्यान रखनी है, जो कि कौन सी है, रशिया और चाइना। अगला हमारा क्वेश्चन है, which country has not been elected to the UN Security Council as non permanent member for the 2023-2024 term. तो कौन सा देश जो है वो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में 2023-24 के लिए नॉन परमानेंट मेंबर के रूप में नहीं चुना गया है। तो अब बात करते हैं कि यहाँ पे कौन सा, कौन सी कंट्री है, तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा Nepal is the right answer. देखिए जो इक्वाडोर, जापान, माल्टा, मोजाम्बिक और जो स्विट्ज़रलैंड है, इन जो ये कंट्रीज से इनको इलेक्ट किया गया है यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में as a non permanent member के तौर पर 2023-24 टर्म के लिए। ये जो कंट्रीज़ हैं ये रिप्लेस किसे करेंगे, India, Ireland, Kenya, Mexico and Norway को फ्रॉम फर्स्ट जनवरी 2023। तो ये सारी कंट्रीज़ बन जाएंगी मेंबर और रिप्लेस कर देंगी इन सभी कंट्रीज़ को। India's two term as UNSC as a non permanent member, जो कि कब खत्म होगा, दिसंबर 2022 में, when it will also hold the presidency of it. तो इंडिया का जो टर्म है ना वो दिसंबर 2022 में ख़त्म हो जाएगा। तो आप ना कोशिश करिएगा कि जो कंट्रीज़ हैं ना पांच, इनके नाम भी ज़रूर ध्यान रखते हैं कि कौन सी इलेक्ट हुई हैं। इक्वाडोर इलेक्ट हुई है, Japan, Malta, Mozambique and Switzerland.
अगला क्वेश्चन है the twelfth World Trade Organization Ministerial Conference will begin on 12 June in which after a gap of almost five years. तो मतलब पाँच वर्षों के गैप के बाद जो है ये सम्मेलन शुरू हुआ और ये कौन सा सम्मेलन है, ये ट्वेल्थ नंबर का है, बताना है कि कहाँ पे ये शुरू हुआ। तो ये शुरू हुआ है फ्रेंड्स स्विट्ज़रलैंड में। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब इस जो ये कॉन्फ्रेंस हुई है ना डब्ल्यूटीओ की मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस, इसमें कुछ एरियाज़ के ऊपर डिस्कशन किया गया है, नेगोशिएशन भी किया गया। जैसे कि देखिए जो पेंडेमिक हो गया, फिशरी सब्सिडीज़ नेगोशिएशन और एग्रीकल्चर इश्यूज़, तो इन सभी के ऊपर डिस्कशन और नेगोशिएशन किया गया। अब भारत का जो प्रतिनिधित्व है वो किसने किया है, ये क्वेश्चन भी आपसे पूछ सकती हैं। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है पीयूष गोयल जो कि भी है कॉमर्स और इंडस्ट्री मिनिस्टर, उन्होंने यहाँ पे भारत का प्रतिनिधित्व किया है। बात करते हैं friends W T O World Trade Organization की, तो ये एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। इसका हेडक्वार्टर जो है वो जेनेवा स्विट्ज़रलैंड में है। इसकी शुरुआत हुई थी फर्स्ट जनवरी 1995 को। अगला क्वेश्चन है which I I T has partnered with National Highways Infrastructure Development Corporation Limited to work in the field of highway engineering. तो हाईवे इंजीनियरिंग के लिए बताना है कि कौन सी आईआईटी ने N H I D C L के साथ में पार्टनरशिप करी है। आंसर हो जाएगा आईआईटी रुड़की के द्वारा ये पार्टनरशिप की गई है। ये जो एमओयू है ये एक तरीके से थर्टीन अक्टूबर 2021 को जो शुरू हुआ था Prime Minister's Gati Shakti National Master Plan, उसके जो ऑब्जेक्टिव्स हैं, उसके जो एम्स हैं, उन्हीं को ही पूरा करना है, उन्हीं को साकार करने में ये इम्पॉर्टेंट भूमिका निभाएगा ये जो एमओयू साइन हुआ है। आईआईटी से रिलेटेड अगर हम और न्यूज़ की बात करते हैं तो देखिए फ्रेंड्स, अभी मिनिस्ट्री ऑफ Railway ने आईआईटी मद्रास के साथ कोलैबोरेशन किया इंडिजीनियस हाइपरलूप सिस्टम के लिए। आईआईटी बॉम्बे ने मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के साथ टाई अप किया है। नॉर्दर्न रीजनल या जिसे शॉर्ट में हम क्या बोलते हैं पोसोको, इसने अभी एमओयू साइन किया है आईआईटी दिल्ली के साथ मिलके। तो हमें यहाँ पे ये थोड़ी सी न्यूज़ और भी ध्यान रखनी है। नेक्स्ट है dash has first accreditation body in the world to have its own office space in the metaverse. तो मेटावर्स में अपना खुद का ऑफिस स्पेस रखने वाला दुनिया का पहला मान्यता निकाय कौन सा बन गया है? Right answer is the All India Council for Technical Education. Very important, इसका नाम ज़रूर आप लोग ध्यान रखिएगा।
Information Data Systems unveiled the outlook of AICTE in the metaverse in an event. Same event में यूनियन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान जी ने जो एजुकेशनल मेटावर्स है ना, एक उसके लिए पॉलीवर्सिटी यानी शैक्षिक मेटावर्स पॉलीवर्सिटी को भी लॉन्च किया है। और किसने किया है ऐसे भी ध्यान रखना है, धर्मेंद्र प्रधान जी ने, जो कि एजुकेशन मिनिस्टर हैं। नेक्स्ट है, in which lake world's first fishing cat census was done. विश्व की पहली फिशिंग कैट की जनगणना किस झील में की गई? Right answer is Chilka lake, जो कि कहाँ पर लोकेटेड है ये भी हमें याद होना चाहिए, ये है उड़ीसा में लोकेटेड। तो पहली बार जो है फिशिंग कैट्स की, अ, जो है जनगणना की गई है और ये पहली वर्ल्ड की population estimation of the fishing cat conducted outside the protected area network, यानी ये दुनिया का पहला जो है वो बिल्ली का जन, मछली पकड़ने वाली बिल्ली का जनसंख्या अनुमान है और ये अनुमान उनके प्रोटेक्टेड एरिया नेटवर्क के बाहर आयोजित किया गया। Fishing cat is also the state animal of West Bengal. Chilka lake की बात करते हैं तो ये ब्रेकिश वाटर लेगून लेक है जो कि उड़ीसा स्टेट के गंजम डिस्ट्रिक्ट में है। It is the biggest lake in India after Vembanad lake. Next है, in which city Prime Minister Narendra Modi has inaugurated the headquarter of Indian National Space Promotion and Authorisation Centre. तो कौन से शहर में प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने इन स्पेस का जो है वो उद्घाटन किया है? Right answer is Ahmedabad, Gujarat में। तो देखिए फ्रेंड्स, दो तरीके से क्वेश्चन बन सकते हैं कि कहाँ पर उद्घाटन हुआ और किसके द्वारा हुआ है। ठीक है, तो किसके द्वारा हुआ है ये भी हमें याद रखना है, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। इन स्पेस जो है ना, देखिए इसको स्टेबलाइज किया गया था जून 2020 में। ये autonomous single window nodal agency है और डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस में। फॉर किस चीज़ के लिए है ये देखिए, promotion, encouragement and regulation of space activities of both government and private entities. तो गवर्नमेंट एंटिटी जो प्राइवेट एंटिटीज़ होती हैं उन दोनों के लिए इंटर, उन दोनों के लिए देखिए स्पेस जो एक्टिविटीज़ हो गई उनको, उनका प्रचार और उनके रेगुलेशन के लिए एक सिंगल विंडो नोडल एजेंसी है जिसका जो हेडक्वार्टर है इसको इनॉग्रेट किया गया है अहमदाबाद, गुजरात में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, क्वेश्चन ने पूछा है which Indian institute was ranked at top research university in the world in Q S world university rankings 2023। तो जो रैंकिंग आई है ना, इसमें हमें बताना है कि कौन सा इंडियन इंस्टीट्यूट है जिसने, अ, जो है वो दुनिया के टॉप इंस्टीट्यूट के रूप में उसे स्थान दिया गया है। तो उस इंडियन इंस्टीट्यूट का नाम है आई I S C Bengaluru, यानी Indian Institute of Science Bengaluru. Q S world ranking जो है, अ, इसमें टॉप 900 यूनिवर्सिटीज़ को रैंक मिला है, जो कि 8 रैंकिंग इंडिकेटर्स है उनके आधार पर, और इसमें टॉप किया है यूनाइटेड स्टेट्स की, अ, मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी ने, और सेकंड प्लेस पे है यूनाइटेड किंगडम का यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज। तो इसमें भारत के जो इंस्टीट्यूट है ना, Indian Institute of Science Bengaluru, उसको इसमें स्थान मिला है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है dash has collaborated with India space agency ISRO which will enhance the quality of its three D map. तो इनमें से किसने भारत की जो स्पेस एजेंसी है ना इसरो, उसके साथ में, अ, कोलैबोरेशन किया है ताकि थ्री डी मैप्स की जो क्वालिटी है उसको एनहांस किया जा सके और भी उसकी मतलब जो गुणवत्ता है ना उसमें सुधार किया जा सके। तो राइट आंसर देखिए यहाँ पे हो जाएगा map my India is the right answer, जिसने इंडिया के स्पेस एजेंसी इसरो के साथ में कोलैबोरेशन किया है। जो कंपनी है ना ये डेवलप कर रही है new maps as part of its foray into the metaverse. अब यूज़र्स देखिए क्या होंगे, यूज़र्स, अ, सहयोग के माध्यम से लोगों द्वारा या उनकी जो भी उनकी जिस भी वो रास्ते को जाते हैं उस रास्ते पर खोजे जाने वाले सटीक स्थानों पर वनस्पति मानचित्र या गर्मी के नक्शे, वायु गुणवत्ता मानचित्र और वो अन्य जानकारी देख सकेंगे। It means जब आप मैप देखते हो ना, उसी के साथ साथ आप एग्जैक्ट आपको आपका जो इंटरेस्ट वाला रूट है ना वहाँ पे आप वेजिटेशन मैप और heat map, air quality map, इन सभी की इंफॉर्मेशन भी देख सकेंगे। इसरो की बात करते हैं फ्रेंड्स, इसरो की शुरुआत 15 अगस्त 1969 को हुई है। इसरो का हेडक्वार्टर बेंगलुरु में और इसके चेयरमैन इस टाइम पे हैं S Somanath. Next question is NASA is set to launch a mission called Da Vinci mission. The mission will fly by Venus and explore its harsh atmosphere in dash.
तो ये जो है वो मिशन किसके लिए है? वीनस प्लानट के लिए है और ये अपनी उड़ान भरेगा और कब जो है वो ये एक्सप्लोर करेगा उसके हार्श एटमॉस्फेयर को। तो वो हमें ईयर बताना है। तो ईयर देखिए यहाँ पे आप ध्यान रखिएगा, इसको 2029 करिएगा तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा 2029। तो सिंपली ध्यान रखिएगा 2029 में लॉन्च हो जाएगा। जो दा विंसी है उसकी फुल फॉर्म है deep atmosphere Venus investigation of noble gases chemistry and imaging mission. तो एक तरीके से वीनस का जो एटमॉस्फेयर है उसकी डीप स्टडी करना है और ये फ्लाई बाइस और डेसेंट दोनों तरीके दोनों तरीके से वीनस को क्या करेगा, स्टडी करेगा और ऐसा करके करने वाला ये पहला मिशन होगा। वीनस के सरफेस पे ये जून 2031 में पहुंच जाएगा। दी मिशन, ये जो मिशन है वो वीनस के बारे में डेटा इंफॉर्मेशन कैप्चर करेगा और जो साइंटिस्ट हैं देखिए अभी तक जो ट्राई कर रहे थे 1980s के टाइम से वो उनका ये मिशन सक्सेसफुल हो पाएगा। नेक्स्ट है members of European Parliament have voted to ban the sale of new petrol and diesel car by dash. तो जो यूनाइटेड यूरोपियन पार्लियामेंट के मेंबर्स हैं उन्होंने जो नई कार्स हैं, जो पेट्रोल और डीजल की कार है ना, उनकी सेल के ऊपर प्रतिबंध लगाने के लिए वोटिंग करी और कब तक का रखा गया है? 2035 का, 2035 तक के लिए। इसका मेन उद्देश्य देखिए क्या है, क्लाइमेट चेंज के अगेंस्ट फाइट करना, क्योंकि देखिए जो पेट्रोल और डीजल से व्हीकल्स चलती हैं उनकी वजह से क्या होता है, पोल्यूशन होता है। तो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को और भी ज़्यादा प्रमोट किया जा रहा है, तो उसी के पर्पज़ से ही वोटिंग कराई गई। यूरोपियन यूनियन असेंबली ने वोट कहाँ पे किया है? फ्रांस के स्ट्रेसबर्ग में। नेक्स्ट है in which city Meghalaya government organised the first state women's conference जो है, तो मेघालय का कौन सा शहर है जहाँ पे पहली बार स्टेट वुमेंस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा देखिए फ्रेंड्स शिलोंग। तो मेघालय की कैपिटल है शिलोंग, जहाँ पे इसका आयोजन किया गया है। तो इसकी थीम भी रखी गई है और थीम क्या थी इसकी? सपोर्ट एंड सेलिब्रेट। ये जो कॉन्फ्रेंस है इसे मेघालय के चीफ मिनिस्टर कॉनराड के संगमा ने इनॉग्रेट किया। इसका मेन उद्देश्य था celebrating women and generating dialogue towards creating a sustainable and enabling environment for womens. तो इसी उद्देश्य के साथ में ये इवेंट किया गया। मेघालय की बात करते हैं तो यहाँ अगर मैप में देखें, ये आपको दिख रहा है ये स्टेट कौन सा है, मेघालय, जिसकी कैपिटल है शिलोंग। चीफ मिनिस्टर है कॉनराड संगमा और यहाँ पे गवर्नर हैं सत्यपाल मलिक।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which state government has launched the beach vigil application to keep vigilance over the splendid beaches of the state. It means राज्य में जो बहुत ही स्प्लेंडेड बीचेस हैं उन पर निगरानी रखने के लिए बीच विजिल एप्लीकेशन को लॉन्च किसने किया है? तो राइट आंसर हो जाएगा गोवा। तो गोवा के चीफ मिनिस्टर के द्वारा जो है वो इस एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया है। ये एप्लीकेशन एक तरीके से जितने भी शानदार बीचेस हैं गोवा में, वहाँ पे विजिलेंस यानी सतर्कता बनाए रखने में मदद करेगी, जो कि गोवा के टूरिज्म के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल होगा। बीच विजिलेंस एप्लीकेशन इसे गोवा के इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के द्वारा डेवलप किया गया। गोवा की बात करते हैं तो देखिए थर्टीथ मई के दिन गोवा जो है वो अपना स्टेटहुड डे सेलिब्रेट करता है। क्यों करता है? क्योंकि थर्टीथ मई 1987 में गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा मिला था और ये twenty five, twenty fifth state बना था हमारी इंडिया का। गोवा अपना लिबरेशन डे जो है ना वो 19 दिसंबर को सेलिब्रेट करता है, क्योंकि पोर्तुगीज़ से जो गोवा लिबरेट हुआ था वो 19 दिसंबर 1961 को हुआ था। अगर हम एरिया वाइज बात करते हैं तो गोवा जो है वो स्मॉलेस्ट स्टेट है एरिया वाइज, ठीक है, तो ये भी हमें याद रखना है। अगला क्वेश्चन है which state government has set up a four member panel to give recommendation to regulate online gaming. तो ऑनलाइन गेमिंग को एक तरीके से रेगुलेट करने के लिए या सिफारिशें देने के लिए चार मेंबर के पैनल का गठन किया गया है। कौन सी सरकार ने किया है? तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा तमिलनाडु की सरकार ने किया है। तो ये जो पैनल है इसको हेड कौन करेंगे? रिटायर्ड मद्रास हाई कोर्ट जज हैं के चंद्रू। तमिलनाडु ने ऑनलाइन गेमिंग को बैन किया था नवंबर 2020 में, but the provision was struck down by the Madras high court. लेकिन ये जो प्रावधान था ना बैन का, इसको मद्रास हाई कोर्ट ने अगस्त 2021 में रद्द कर दिया था। तो सिंपली हमें स्टेट ध्यान रखनी है तमिलनाडु। तमिलनाडु की बात करते हैं तो यहाँ आप देख सकते हैं लोकेशन है तमिलनाडु स्टेट की, कैपिटल है इसकी चेन्नई, सीएम एम के स्टालिन, गवर्नर है R N Ravi. Important national park में मुदुमलाई है, मुकुर्ती हो गया, Indira Gandhi national park, Guindy national park, gulf of Mannar marine national park है। वहीं हेरिटेज साइट में देखिए है ग्रेट लिविंग चोला टेम्पल्स जो कि थंजावुर में है और महाबलीपुरम में है ग्रुप ऑफ मॉन्यूमेंट्स। तो ये वर्ल्ड की यूनेस्को की जो हेरिटेज साइट है ना उसमें इंक्लूड है।
Next question is which state government has approved 12 new conservation reserves and 3 wildlife sanctuaries in June 2022? तो कौन से राज्य की सरकार ने 12 नए कंजर्वेशन रिजर्व और 3 वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की को मंजूरी दी है? स्टेट कौन सी हो जाएगी? तो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स महाराष्ट्र। तो ये जो प्रोटेक्टेड एरियाज़ हो गए ना will have an area of almost 1000 square kilometre. तीन जो वाइल्ड लाइफ नई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हैं वो एक्सटेंशन है लोनार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का, कोला मार्का इन गढ़चिरौली एंड मुक्तई भवानी इन जलगांव। इस एडिशन के साथ जो कंजर्वेशन रिजर्व हो जाएंगे ना उनकी संख्या कितनी हो जाएगी? 27 हो जाएगी। नेक्स्ट है Baikho festival is celebrated in which of the following state? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा Assam is the right answer. तो ये जो फेस्टिवल है ये रा, राभा ट्राइब है उसके द्वा-, उनके द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है और इसे इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट करते हैं एनुअली। ये फेस्टिवल हार्वेस्ट सीज़न जो है बहुत ही एक तरीके से कह लीजिए शुभ जो हार्वेस्ट जो सीज़न है उसको सेलिब्रेट करता है and to fill it with abundant crops and good health, और अच्छे स्वास्थ्य से भरने के लिए इसको सेलिब्रेट किया जाता है। तो याद रखेंगे ये कहाँ सेलिब्रेट होता है? असम स्टेट में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है which state government has launched Y S R Yantra Yantra Seva scheme. ये स्कीम शुरू किसने करी है? तो आंध्र प्रदेश की सरकार ने इस स्कीम को शुरू किया है। उन्होंने, अ, जो देखिए यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि जो आंध्र प्रदेश में गुंटूर डिस्ट्रिक्ट है, अ, वहाँ पे ट्रैक्टर्स और जो कंबाइंड हार्वेस्टर्स हैं उनके डिस्ट्रीब्यूशन को भी फ्लैग्ड ऑफ किया गया। 3800 ट्रैक्टर्स और two three twenty combined harvesters would be made available at Rythu Bharosa centre. Next हमारा क्वेश्चन है who has been appointed as the ambassador of Indo UK culture platform the season of culture, जो कि मार्क करता है seventy fifth anniversary of India's independence. तो इसके लिए एम्बेसडर किसे अपॉइंट किया गया है? आंसर हो जाएगा ए आर रहमान को इसके लिए अम-, अ, अपॉइंट किया गया है। ऑफिशियली, अ, लॉन्च किया गया इसे जून 2022 में by Britain's deputy high commissioner जो हैं Jan Thompson and director of the British Council Barbara Wickham, तो उनके द्वारा जो है वो इसे लॉन्च किया गया है।
कुछ और ब्रांड एम्बेसडर की बात कर लेते हैं तो देखिए पहली बार जो है लुइस विटन ने एक इंडियन ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया है, वो भी किसे? दीपिका पादुकोण को। ग्लोबल पीस एम्बेसडर 2022 के लिए सिलेक्ट किसे किया गया है? बबीता सिंह को। माई इलेवन सर्कल के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं शुभमन गिल और ऋतुराज गायकवाड़। भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस ने अपना ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया है विद्या बालन को। अगला क्वेश्चन है who has been appointed as a new chairman of the International Aluminium Institute? तो इंटरनेशनल एल्यूमिनियम इंस्टीट्यूट में चेयरमैन कौन अपॉइंट हुए हैं? The right answer is Satish Pai. तो सतीश पाई को अपॉइंट किया गया है। ये जो है मैनेजिंग डायरेक्टर है हिंडक्लो इंडस्ट्रीज़ में, जो कि वन ऑफ द वर्ल्ड के largest integrated producer of aluminium है। तो अब ये इंटरनेशनल एल्यूमिनियम इंस्टीट्यूट में चेयरमैन पद पे अपॉइंट किए गए हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है who among the following has been appointed the managing director and CEO of RBL bank. तो तीन साल के कार्यकाल के लिए आरबीएल बैंक के जो मैनेजिंग डायरेक्टर बने हैं उनका नाम क्या है? आंसर हो जाएगा आर सुब्रमण्य कुमार को अपॉइंट किया गया है। जो आरबीएल बैंक है ना, इसकी शुरुआत हुई थी अगस्त 1943 और इसका हेडक्वार्टर जो है वो है मुंबई में। नेक्स्ट है which medical institute has been awarded with the regional director special recognition award by W H O. तो देखिए ये जो अवार्ड है ये डब्ल्यू एच ओ के द्वारा दिया गया और इस अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा पीजीआई चंडीगढ़ को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अब क्यों किया गया है? तो देखिए ये अवार्ड दिया गया है for its efforts in advancing tobacco control. तो टोबैको कंट्रोल करने के लिए जो उनके एफर्ट्स रहे हैं उस एफर्ट्स के लिए उनको ये अवार्ड दिया गया है। अवार्ड एंड ऑनर्स से पहले हम बात करें डब्ल्यू एच ओ की, तो इसका जो हेडक्वार्टर है वो जेनेवा स्विट्ज़रलैंड में है। इसकी स्थापना 1948 में हुई थी। टेड्रोस एडनॉम जो है वो इसके प्रेसिडेंट हैं। कुछ रिसेंट अवार्ड्स की बात करें तो देखिए जो वासविक इंडस्ट्रियल रिसर्च अवार्ड है, ये अवार्ड किसने जीता है? डॉक्टर ए गोपाल कृष्णन ने। ए आर वेंकटचलपति इन्हें life time achievement award IAL award के लिए सिलेक्ट किया गया। Author and journalist Wesley Morgan ने विलियम ई कॉलवे अवार्ड जीता for his military and intelligence writing के लिए।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है friends, Dash and Rubina Francis have won India's third gold medal in para shooting world cup 2022। तो यहाँ पे एक नाम तो आपको दिया हुआ है, देखिए रुबीना फ्रांसिस, दूसरा नाम क्या है मनीष नरवाल, जिन्होंने भारत के लिए तीसरा गोल्ड मेडल जीता है पैरा शूटिंग वर्ल्ड कप में। तो आपको सिंपली इतना ही ध्यान रखना है और इससे पहले ध्यान रखेंगे, देखिए तीसरा गोल्ड है, इट मीन्स आपको इससे पहले दो के नाम ज़रूर ध्यान रखने हैं। तो अवनी लेखरा और श्री हर्ष देवरद्दी रामकृष्ण, इन्होंने जो है वो इसमें गोल्ड मेडल जीता। और तीसरे कौन बने हैं, तो मनीष नरवाल एंड रुबीना फ्रांसिस। कुछ रिसेंट के स्पोर्ट्स न्यूज़ देख लीजिए फ्रेंड्स। तो इंडिया ने देखिए, India ended their campaign at Bolat Turkybayev cup at Almaty in Kazakhstan on the second position. Men's जो हॉकी एशिया कप हुआ उसमें इंडिया ने कौन सा मेडल जीता है, ब्रॉन्ज। रेड बुल के रेसर सर्जियो पेरेज से Monaco Formula One Grand Prix जीती और शिखर धवन पहले प्लेयर बने पूरी आईपीएल की हिस्ट्री में जिन्होंने 7000 फोर्स को हिट किया है। तो फ्रेंड्स आज की हमारी वीडियो के सभी क्वेश्चन हो जाते हैं फिनिश। आज भी हमने काफ़ी देखिए पुराने क्वेश्चंस को आपको कवर करा दिया है। ऐसे ही ये मैं आपको कल जो क्वेश्चंस कराऊंगी उसमें भी आपको जो पुराने current affairs रह गए उनको मिक्स करा दूंगी और ताकि इससे हमारे सारे current affairs कवर हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स आज रिवीजन पोर्शन नहीं रखा गया है क्वेश्चंस के ज़्यादा होने के चक्कर में। तो आज आपके लिए होमवर्क क्वेश्चन में देखिए पहला क्वेश्चन है, पानी के भीतर उगने वाले जो दुनिया का, अ, लार्जेस्ट प्लांट है वो किस देश में अभी हाल ही में खोजा गया है। और सेकंड क्वेश्चन है, कौन सा स्टेट या यूटी है जिसने एक एमओयू साइन किया है इंडियन एयर फोर्स के साथ for setting up the IAF heritage centre. तो यहाँ पे आपको उस यूटी या स्टेट का नेम हमें बताना है। तो फ्रेंड्स आज के हमारे यहाँ के video के सभी क्वेश्चन हो जाते हैं फिनिश। आप लोग मुझे जल्दी से होमवर्क क्वेश्चंस के आंसर कर दीजिए। Thank you so much for watching this video.